एलो दोस्तो आज हम जानने वाले हैं 4G गेम में हम sensitivity setting, aim sensitivity, graphics, background volume और volume की settings कैसे कर सकते हैं तो दोस्तो बहुत ही असानी से समझने वाले हैं उमिद है आप सभी को 4G गेम है जो पसंद आई होगी और अगर नहीं आई है तो comments में जरूर बताएं और आप ये भी बताएं 4G गेम में क्या-क्या improvements हैं जो होनी चाहिए और इसी के साथ दोस्तो अगर आप सभी ने अभी तक 4G गेम को अपने device में install नहीं किया है और आपको नहीं पता चल रहा है कैसे इस गेम को हम download कर सकते हैं अपने android device में play store से तो इस topic पर वीडियोस आप सभी को channel पर मिल जाएंगी तो वहाँ से जाकर आप सभी वीडियोस को देख सकते हैं तो आज इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कैसे 4G गेम में हम है जो जरूरी settings कर सकते हैं तो चलिए बीना समी गबाय जानते हैं तो 4G game को open करने के बाद हम सभी इस interface पर आ जाते हैं यहाँ पर आप सभी को settings का एक option मिल जाएगा इस पर हमने click करना है तो settings पर click करने के बाद आप सभी को 4G game से related जरूरी settings हमें यहाँ पर मिल जाती हैं तो यहाँ पर सबसे पहले audio से related settings जैसे की game की volume अगर आप सभी अपने हिसाफ से कम ज्यादा करने चाहते हैं तो आप सभी को यहाँ पर volume का option मिल जाएगा आप सभी ने यहाँ से slide करना है left या फिर right side की तरफ आप अपने हिसाफ से यहाँ पर इस game की volume को adjust कर सकते हैं और उसके बाद अगर आप चाहते हैं इस game का background music को कम करना तो उसके लिए आप सभी ने यहाँ पर background volume पर जो tap दी गई है इसे हमने left या फिर right side की तरफ है जो slide करना है इसके बाद background volume भी है जो इस game की control हो जाएगी और उसके बाद अगर इस game की graphics की बात करें तो यहाँ पर दोस्तों आप सभी ने अपने device के हिसाफ से यहाँ पर graphics setting करनी है अगर आपके mobile की performance अच्छी है तो आप सभी 4G game की graphics है जो ultra पर set कर सकते हैं पर अगर आप सभी medium करना चाहें high या फिर very high तो आप अपने device के हिसाफ से graphic setting कर लीजिए और उसके बाद sensitivity setting तो यहाँ पर दोस्तों आप सभी ने अपने player के लिए यहाँ पर sensitivity setting को कर लेना है आपने भी यहाँ sensitivity के लिए यहाँ पर दियेगे slide पर है जो left या फे right तरफ लेकर जाना है और उसके बाद आप की playeur की यहाँ पर sensitivity settings हो जाएगी और उसके बाद एम sensitivity तो यहां पर आप सभी aim settings के नीचे दिएगे slide को left या फिर right की तरफ है जो slide कीजिए जिसके बाद आपके player की aim sensitivity setting यहां से हो जाएगी आप सभी यहां से अपने इसाफ साफ से एक बाद set करके check कर लिजी और अगर आपको sensitivity setting सहीं नहीं लग रही है बापपी से यहां पर आ जाये है और अपने इसाफ से कम या फिर settings कैसे कर सकती है, वीडियो helpful रही हो तो वीडियो को लाइक करें, और आगे 4G से ये related वीडियो को देखेने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करके, साथ में बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिए,